रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। अब्दुल्लागंज में हुए दंगे में हत्या के मामले में 14 लोगों को हुई आजीवन कारावास की सजा। मृतक रूपेश राजपूत की हत्या में हुई सजा। सन 11 में अब्दुल्लागंज में हुआ था दंगा, धारा 302 और धारा एक सौ उनचास के दोषी पाते हुए सुनाया फैसला। इस पक्ष में 17 लोग बनाए गए थे आरोपी। प्रथम अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश शरद भामकर की कोर्ट ने सजा सुनाई। दूसरे पक्ष को धारा 307 और 326 में किया बाइज्जत बरी। चौदह दंगाइयों को आजीवन कारावास की सजा। रायसेन के प्रथम अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश शरद भास्कर की कोर्ट ने सन 10 में अब्दुल्लागंज में हुए दंगे के रूप में रूपेश राजपूत की हत्या के मामले में दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई। वहीं दूसरे पक्ष के छह लोगों को किया बरी। दस में बेग रायसेन ज़िले के अब्दुल्लागंज में दंगे में युवक रूपेश राजपूत की हत्या के मामले में अदालत ने एक पक्ष के सत्रह में से चौदह लोगों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। तो वहीं दो लोगों को बाल न्यायालय में पेश किया गया तो एक आरोपी की पहले ही मौत हो चुकी है और दूसरे पक्ष के छह आरोपियों को कोर्ट ने बरी कर दिया गया है। आपको बता दें, सन दस में अब्दुल्लागंज में दंगा हुआ था। इस दंगे में रूपेश राजपूत की कुछ लोगों ने हत्या कर दी थी। अदालत ने गवाहों और सबूतों को सही मानते हुए सभी चौदह आरोपी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। सरकारी वकील लखन ठाकुर ने सजा दिलाने के लिए पैरवी की तो वहीं बरी हुए लोगों की पैरवी वरिष्ठ अधिवक्ता विजय धाकड़ और सुनील धाकड़ ने की थी। रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट। एसएटीआई कॉलेज में आयोजित हुआ रोज़गार मेला। ज़िले के प्रभारी मंत्री, सागर सांसद और विदिशा सांसद भी रहे मौजूद। विदिशा के एसएटीआई कॉलेज में आज जिला स्तरीय रोज़गार मेले का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश और देश भर से कई कंपनियाँ युवक और युवतियों को रोज़गार देने के लिए पहुँची। कार्यक्रम के शुभारंभ के मौके पर ज़िले के प्रभारी मंत्री विश्वास सारंग, सागर सांसद राज बहादुर गौर और विदिशा विधायक रमाकांत भार्गव भी मौजूद रहे। इसके अलावा ज़िले के विधायक और अन्य जनप्रतिनिधि भी कार्यक्रम में शामिल हुए। कार्यक्रम के दौरान विभिन्न कंपनियों के युवाओं को रोज़गार देने के लिए आमंत्रित किया गया। साथ ही कई योजनाओं को हितग्राहियों को भी मंच से लाभान्वित किया गया। प्रभारी मंत्री ने बताया कि महापुरुषों की जयंती भाजपा सरकार औपचारिकता से नहीं मनाती, बल्कि उन्हें वास्तविक अर्थ को समझाते हुए जरूरतमंदों को लाभ दिया जाता है। उन्होंने बताया कि प्रदेश भर में करीब पांच लाख बे, बेरोजगारों को रोज़गार देने का आज काम किया गया है।
तहलका केस मेले में दौरान प्रशासन की ओर से दावा किया गया है कि कोरोना गाइडलाइन का पालन किया गया। कई जगह पर इसका उल्लंघन स्पष्ट रूप से दिखाई भी दिया। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट।